नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
आज से मिलेगी सिर्फ शुद्ध गोल्ड ज्वेलरी, गोल्ड हॉलमार्किंग लागू। सिर्फ 14, 18 और 22 कैरेट गोल्ड की होगी बिक्री। अब पेटीएम से भी कर सकेंगे कोरोना वैक्सीनेशन के लिए बुकिंग, कंपनी ने किया ऐलान।
पाम ऑयल के भाव लगातार टूट रहे। सोमवार को एमसीएक्स पर यह दो प्रतिशत से ज्यादा गिरकर एक हजार पच्चीस रुपए प्रति 10 किलो के आसपास आ गया।
इससे बुर्सा मलेशिया डेरिवेटिव पीएमडी पर पाम ऑयल का भाव घटकर 16 महीनों के निचले स्तर पर आने का नतीजा माना जा रहा है। उधर Chicago board of trade CBOT पर सोयाबीन की कीमत भी तीन दशमलव चार प्रतिशत घटकर चार महीनों के निचले स्तर पर आ गई। इस बीच मई में भारत में वनस्पति तेल का आयात अड़सठ प्रतिशत बढ़कर एक करोड़ दो लाख उनपचास हजार छह सौ अड़तालीस टन के स्तर पर पहुंच गया। Bureau report, BCN news.
सोमवार को फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी पेटीएम ने कहा कि उसके ग्राहक अब ऐप पर कोरोना वैक्सीन के लिए उपलब्ध स्लॉट तलाशने के अलावा टीका लगवाने के लिए स्लॉट बुक भी कर सकते हैं।
कंपनी ने एक बयान में कहा कि पेटीएम यूजर्स अब पेटीएम ऐप के जरिए अपने सबसे करीबी केंद्रों में टीके के लिए स्लॉट तलाश और बुक भी कर सकते हैं। इस सेवा से भारतीयों को टीका लगवाने और प्रतिरोधक क्षमता हासिल करने के लिए आसानी से स्लॉट बुक करने में मदद मिलेगी। इससे मौजूदा महामारी के खिलाफ लड़ने में सहयोग होगा। बताते चले कि सरकार ने पिछले महीने कोविन को थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के साथ जोड़ने की खातिर नए दिशा निर्देश जारी किए थे, जिससे डिजिटल ऐप के लिए इस तरह की सुविधा उपलब्ध कराने का रास्ता साफ हो गया। इससे पहले मई में पेटीएम ने अपने कस्टमर्स के टीके के लिए स्लॉट तलाशने में मदद करने के उद्देश्य से अपने ऐप पर वैक्सीन फाउंटर सुविधा शुरू की थी। Bureau report, BCN news.
पंद्रह जून यानी आज से गोल्ड ज्वेलरी गहनों की हॉलमार्किंग अनिवार्य हो गई है। अब से ज्वेलर्स सिर्फ हॉलमार्किंग वाली ज्वेलरी ही खरीद और बेच सकेंगे। ऐसे में कई लोगों के मन में सवाल है कि उनके पास रखे पुराने सोने का क्या होगा। तो हम आपको आज हॉलमार्किंग और इससे जुड़ी चीजों के बारे में बता रहे हैं।
हॉलमार्क सरकारी गारंटी होती है। हॉलमार्क भारत की एकमात्र agency bureau of Indian standard यानी बीआईएस देती है। हॉलमार्किंग में किसी प्रोडक्ट को तय मापदंडों पर प्रमाणित किया जाता है। बीआईएस वह संस्था है जो ग्राहकों को उपलब्ध कराए जा रहे सोने की जांच करती है। सोने के सिक्के या गहने पर हॉलमार्क के साथ बीआईएस का लोगो लगाना जरूरी है। इससे पता चलता है कि बीआईएस की लाइसेंस वाली लैब में इसकी शुद्धता की जांच की गई है। 15 जून 2021 के बाद भी बिना इसके अलावा अगर आप चाहे तो अपने ज्वेलर्स के जरिए अपने सोने की हॉलमार्किंग करा सकते हैं। बीआईएस पाँच साल की लाइसेंस फीस ग्यारह हजार दो सौ रूपए लेकर ज्वेलर्स को यह लाइसेंस देती है। फिर ज्वेलर्स हॉलमार्क सेंटर पर ज्वेलरी की जांच करवाकर कैरेट के हिसाब से हॉलमार्क जारी करवाता है।
आम आदमी पुरानी ज्वेलरी पर सीधे सेंटर जाकर हॉलमार्क नहीं लगवा सकता, उन्हें संबंधित ज्वेलर्स के जरिए ही आना होगा। हालांकि वह सेंटर पर सोने की शुद्धता की जांच न्यूनतम राशि देकर करवा सकते हैं। बीआईएस के अनुसार ग्राहकों से पुरानी गोल्ड ज्वेलरी खरीदने के बाद ज्वेलर्स उसे पिघलाकर नई ज्वेलरी बनाते हैं। पुरानी ज्वेलरी एक तरह से ज्वेलर के लिए रॉ मटेरियल होती है, इसलिए ग्राहक द्वारा उसकी बिक्री और ज्वेलर द्वारा उसकी खरीदारी करने पर 15 जून 2021 के बाद भी कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जब ज्वेलर्स नई ज्वेलरी बेचेगा तो उस पर बीआईएस हॉलमार्क होना जरूरी है। इससे सरकार को टैक्स मिलेगा। सरकार हॉलमार्किंग करने पर 18% जीएसटी वसूलेगी। इससे सरकार की आमदनी भी होगी। Bureau report, BCN news.
Dewan housing finance limited यानी डीएचएफएल के शेयरों में आखिरकार कारोबार बंद हो गए। इसका शेयर शुक्रवार को नौ दशमलव सत्तानवे प्रतिशत गिरकर सोलह दशमलव सत्तर रुपए पर बंद हुआ था।
इसका मार्केट कैप 524 करोड़ रुपए रहा था। हालांकि इससे पहले इसका शेयर बीस-बीस प्रतिशत तक गिरा था। बैंकों ने इस कंपनी का पैंतालीस हजार करोड़ रुपए तक का लोन राइट ऑफ किया था। राइट ऑफ का मतलब उस कर्ज की वसूली होती रहेगी, पर गारंटी रही है। 8 जून को इस कंपनी के एक दशमलव चालीस करोड़ शेयरों में कारोबार किया गया था, पर अब इसके शेयरों की ना तो खरीदी हो सकती है ना ही बिक्री। निवेशकों ने उम्मीद में इस कंपनी के शेयरों में निवेश किया है। Bureau report, BCN news.
विदेशों में खाद्य तेलों में गिरावट के बीच दिल्ली थोक बाजार में सोमवार को इनमें उतार चढ़ाव देखा गया। गेहूं में नरमी रही, जबकि दालों और चीनी की कीमतों में कोई बदलाव नहीं हुआ।
तेल तिलहन की बात करें तो वैश्विक स्तर पर मलेशिया के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में पाम में ऑयल का अगस्त वायदा दो सौ इकहत्तर रेटिंग लुढ़क कर तीन हजार तीन सौ बानवे रेटिंग प्रति टन पर रह गया। जुलाई का अमेरिकी सोया तेल वायदा भी दो दशमलव अठारह सेंट टूटकर चौसठ दशमलव अस्सी सेंट प्रति पाउंड बोला गया। स्थानीय बाजार में आवक और उठाव में मूंगफली तेल की कीमत एक सौ छियालीस रुपये प्रति क्विंटल बढ़ गई, जबकि सूरजमुखी तेल में एक सौ छियालीस रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट रही। सरसों तेल, पाम ऑयल, सोया तेल और वनस्पति के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ। वहीं गुड़ चीनी की बात करें तो मीठे के बाजार में चीनी और गुड़ की कीमतों में टिकाव रहा है। दाल दलहन की बात करें तो आवक और उठाव में संतुलन से मूंग दाल, उड़द दाल, चना दाल, मसूर दाल और अरहर दाल के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ। चने के दाम भी स्थिर रहे। अनाज की बात करें तो गेहूं की ग्राहकी कम रहने से इसमें से बीस रुपए प्रति क्विंटल की गिरावट रही। चावल के दाम कमोबेश गत दिवस पर ही बने रहे। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
आज से मिलेगी सिर्फ शुद्ध गोल्ड ज्वेलरी, गोल्ड हॉलमार्किंग लागू। सिर्फ 14, 18 और 22 कैरेट गोल्ड की होगी बिक्री। अब पेटीएम से भी कर सकेंगे कोरोना वैक्सीनेशन के लिए बुकिंग, कंपनी ने किया ऐलान।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।